हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, सभी बहुत खुश होंगे। तो मैं काफ़ी टाइम बाद आपके साथ व्लॉग शेयर कर रही हूँ। अप्रोक्स टेन डेज़ तो हो ही गए होंगे, लेकिन बहुत आप लोगों को पता ही है कि जॉइंट फैमिली में मैं रहती हूँ और काफ़ी ज़्यादा बड़ा हमारा घर है और कोई हाउस मेड वगैरह भी हमने नहीं लगा रखी है। पूरे घर की क्लीनिंग मुझे करनी थी, डीप क्लीनिंग। तो एक दिन आए थे शॉप वाले भैया, उस दिन उन्होंने पूरा दिन हमारे साथ हेल्प करवाई थी और पूरा दिन हमने काम किया था। लेकिन एक दिन में तो सारा काम नहीं होता है, आपको पता ही है। वैसे तो क्लीनिंग होती रहती है लेकिन डीप क्लीनिंग नहीं हो पाती है, तो काफ़ी ज़्यादा गंदा भी हो रखा था। तो हाँ, बहुत ज़्यादा टाइम मुझे लग गया, कम से कम दस से बारह दिन मुझे हो गए क्लीनिंग करते करते। और बीच में दो दिन के लिए मैं उदयपुर चली गई थी, तो वो व्लॉग मैंने आपके साथ शेयर किया था। लेकिन बीच में दो दिन मेरा काम स्टॉप हो गया था, उसकी वजह से थोड़ा सा काम बढ़ भी गया। तो उसके बाद मैं मतलब इतना रफली और इतना मतलब ज़्यादा स्पीड से मैं काम कर रही थी ना कि क्योंकि Diwali के दिन बिल्कुल पास में आ गए थे और क्लीनिंग पूरी हो ही नहीं पाई थी, तो उस वजह से मैं कोई व्लॉग शूट नहीं कर पाई और आपके साथ वीडियो शेयर नहीं कर पाई। लेकिन जो मेन जगह है, किचन, मेरा बेडरूम, मम्मी का बेडरूम, ये सब मैंने आपके साथ शेयर किया था। और कल मैंने एक वीडियो शूट किया, मतलब मैं वीडियो शूट कर भी लेती ना तो मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं एडिट करके आपके साथ अपलोड कर पाऊँ, क्योंकि निया भी है और उसका ध्यान भी रखना, और आजकल पता नहीं मैं काम में बिज़ी हूँ तो इसको पूरा दिन बस फ़ोन फ़ोन फ़ोन, हाँ उसी में इसका, और मेरे हाथ में फ़ोन भी नहीं आता था। और उसके बाद रात को नौ दस बजे बज जाते थे काम करते करते, तो इतनी ज़्यादा थकान हो जाती थी ना कि वीडियो एडिट करना तो बहुत दूर की बात है, मेरे मतलब हिम्मत ही नहीं रहती थी कि मैं कुछ काम कर पाऊँ। तो इस तरह से काफ़ी बिजी डे मेरे निकले। मुझे काफ़ी डी आई वाई डेकोर्स भी बनाने थे, लेकिन मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिला तो मैं नहीं बना पाई। लेकिन मैं ज़रूर बनाऊंगी Diwali के बाद, कोई ज़रूरी नहीं है कि Diwali से पहले ही सब बना के और घर को डेकोरेट किया जाए, हम बाद में भी कर सकते हैं। तो मैं ये सब चीज़ें आपके साथ आगे शेयर करूंगी। और जो लास्ट मिनट मेरी मतलब क्लीनिंग थी, जो थोड़ा बहुत रह गया था, मैंने कल का जो पूरा व्लॉग था वो मैंने शूट किया है और वो मैं आज एडिट कर रही हूँ। मतलब आज है ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर, तो ये जो व्लॉग है ये ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर का है, लेकिन मैं कल एडिट नहीं कर पाई थी क्योंकि कल भी पूरा दिन मेरा काम काम में ही हो गया था और उसके बाद मुझे एडिटिंग का टाइम नहीं मिला। जो पहले का व्लॉग था, मतलब जो छोले कुलचे वाला, वो मैंने एडिट करके अपलोड किया, और जो कल वाला व्लॉग है वो मैं आज एडिट कर रही हूँ। और आज भी मतलब इतना काम में बिजी थी ना कि पूरा मैंने मॉर्निंग का काम किया, उसके बाद मम्मी की मेहंदी मैंने लगाई उनको, और फिर दिन में थोड़ी सी देर रेस्ट किया, उसके बाद उठ के फिर किचन में, और अभी ये सवा नौ मुझे बज गए हैं फ्री होते होते। तो इतने ज़्यादा बिज़ी, मतलब इतना ज़्यादा बिज़ी शेड्यूल चल रहा है कि मैं आपको क्या बताऊं। और मैं क्या, Diwali में तो सारी लेडीज़ का यही शेड्यूल रहता है, काफ़ी ज़्यादा काम सबको रहता है। और उसमें भी अगर जो लोग डेली व्लॉग अपलोड कर रहे हैं तो आ, मैं हेड्स ऑफ करती हूँ उनको, क्योंकि मेरे पास तो बिल्कुल टाइम नहीं बचता है और हो सकता है क्योंकि मैं अकेली काम करने वाली हूँ तो मुझे टाइम नहीं मिल पाता है, तो इसीलिए मैं नहीं कर पाई थी। लेकिन अब मैं सोच रही हूँ कि डेली करूँगी और जो मेरा फेस्टिवल ये जो दो तीन दिन का Diwali का टाइम है उसके सारे व्लॉग मैं आपके साथ शेयर करूँ, ऐसी मेरी कोशिश रहेगी। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि कल का मेरा डे कैसा था और मैंने लास्ट मिनट में क्या-क्या क्लीनिंग करी और अपने पूरी डीप क्लीनिंग को कैसे मैंने ख़त्म किया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो इतने दिनों से शूट नहीं किया था तो आज भी ऐसा कुछ था नहीं कि मैं शूट करूँगी, लेकिन ये फिर साढ़े दस बजे के बाद से मैंने शूट स्टार्ट किया और वो भी मैंने आटा वगैरह लगा लिया और फिर मैंने सोचा कि चलो आज व्लॉग बना देते हैं। तो मैं आज बना रही हूँ दाल ढोकली, क्योंकि आज मुझे जो लास्ट की क्लीनिंग है वो सब कंप्लीट करनी है, तो फटाफट कुछ बन जाए ऐसा खाना मुझे बनाना था। और भैया भी आए हुए हैं तो उनके वहाँ पे खाने में नहीं आती और उनको पसंद भी है, तो उन्होंने भी बोला कि भाभी दाल ढोकली बना दो, तो फिर ठीक है, मेरा भी काम थोड़ा इजी हो गया। तो मैंने जब रेसिपी शेयर की थी तब मैंने भी बताया भी था आपको कि मैं दोनों तरह की ढोकली बनाती हूँ, छोटे-छोटे बॉल्स भी बनाती हूँ और ये इस तरह से रोटी बना के और कट करके भी मैं बनाती हूँ, दोनों मिक्स करके डालती हूँ। तो मैंने दाल ढोकली चढ़ा दी है और उसके बाद हमेशा मॉर्निंग में ये मेरा एक मेन काम रहता है, जो दही छान बनाया हुआ है उसकी छाछ बनाना और फिर से दही जमाना। तो जो दही था उसकी मैंने छाछ बना दी और दही फिर से जमा के रख दिया। तो इस तरह से ये काम करने के बाद जो किचन का प्लेटफॉर्म है वो मैं क्लीन कर रही हूँ। पूरा तो क्लीन नहीं होगा, जो गैस का एरिया है वो मैं छोड़ दूँगी, अदरवाइज़ मैं पूरा क्लीन कर दूँगी। तो जब किचन मतलब पूरा बिखरा पड़ा रहता है ना तो मेरा काम काम में मेरा मन नहीं लगता है, तो इसलिए मैंने पहले वो जो खाली जगह थी वो मैंने क्लीन कर दी। और उसके बाद घी ख़त्म हो गया था तो घी के डिब्बे में से मैं इस कंटेनर में घी भी निकाल रही हूँ। ये सारे काम साथ के साथ ही मैं करती रहती हूँ, मतलब अलग से नहीं करती हूँ। जब किचन की क्लीनिंग वगैरह बाकी रहती है तभी ये सारे काम मैं कर देती हूँ। तो जब मैं छाछ बना रही थी तब मैंने ये स्टार्ट किया, लेकिन उस टाइम लाइट नहीं थी तो मैंने छोड़ दिया था। और फिर अब मैंने छाछ बनाई और उसके बाद जो सारे ही बर्तन निकल गए थे, चाय नाश्ते के बर्तन भी थे और लंच बनाया तो उसमें भी जो एक्स्ट्रा बर्तन निकल गए वो सारे ही मैं क्लीन करके रख दूँगी। तो बाद में जब हम लंच करेंगे तो थोड़े ही बर्तन रह जाएंगे। तो मतलब मैं हमेशा अभी दो दिन से जो मेरी डीप क्लीनिंग है वो काम ख़त्म हो गया था, लेकिन तो मैं सोच रही थी कि व्लॉग बनाऊं और जो बना रखा है वो एडिट करूं, लेकिन फिर भी सारा ही दिन पता नहीं कहाँ काम में निकल जाता, कुछ पता ही नहीं चलता है। तो इसी तरह से काफ़ी बिज़ी डेज़ मेरे निकले हैं। तो मैंने बातों बातों में ये बर्तन भी सारे क्लीन कर दिए हैं और मेरी दाल ढोकली भी कुक हो ही गई है।
और जब तक मैं बर्तन क्लीन कर रही थी, मैंने निया के लिए दाल ढोकली जो बनाई थी वो मैंने ठंडी कर दी थी। उसके लिए मैंने फीकी दाल ढोकली अलग से बनाई थी, अलग कुकर में। और ये जो कंटेनर्स सारे खाली हो गए थे, मतलब दालें खाली हो गई थी, तो वो भी मैं सब फिल करके रख रही हूँ। ये सारे कंटेनर्स अभी मैंने जब क्लीनिंग करी थी तब, मतलब जब खाली होते हैं ना तब हम धो ही लेते हैं। अभी इसमें थोड़ी थोड़ी सी दालें थी, तो ये मतलब मैं इन्हीं में भर के रख रही हूँ अभी। अभी मैं इनको वॉश नहीं करूँगी। तो ये जो सारे ही कंटेनर्स लगभग खाली हो ही गए थे, तो सारे ही मैं दालें फिल कर रही हूँ। मैंने जब स्टोर की क्लीनिंग करी थी तब मैंने बताया था कि जो एक्स्ट्रा तुअर की दाल और एक्स्ट्रा मूंग मोगर की दाल थी वो मैंने एक कंटेनर में भर के रखी हुई थी, तो वो भी जो खाली हो गई थी तो उनको भी मैं भर रही हूँ। और ये मेरी दाल ढोकली भी बन के रेडी है। मम्मी पापा लंच कर रहे हैं और मैं आ गई हूँ बाहर की क्लीनिंग करने। तो जो मेरी लास्ट क्लीनिंग जो बाकी रह गई है वो थे बाहर के जो मेन डोर हैं दोनों, गार्डन का और घर का मेन डोर, इन दोनों की क्लीनिंग मेरी रह गई थी। तो इन दोनों की क्लीनिंग करने के साथ ही मेरे घर की पूरी डीप क्लीनिंग का काम ख़त्म हो जाता है। तो हो गया था, मतलब मैंने कर दिया। तो पहले मैं लगा रही हूँ बाहर झाड़ू और उसके बाद मैं दोनों ही गेट वॉश करके और दोनों की क्लीनिंग कर दूँगी। तो जो घर का मेन डोर है वो तो क्लीन होता रहता है, इसलिए ज़्यादा गंदा नहीं था, लेकिन गार्डन वाला गेट क्लीन नहीं कर पाते हैं तो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। तो मैंने शैम्पू के पानी से उसे अच्छे से वॉश किया तो अच्छे से शाइन करने लगा, अच्छे अच्छा सा क्लीन हो गया था वो। तो इसी के साथ मेरी क्लीनिंग ख़त्म हो गई। और मैंने आपको बताया है कि मुझे काफ़ी सारे डी I wise भी बनाने थे, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला। बहुत सारे वीडियोस मुझे आपके साथ शेयर करने थे लेकिन मैं नहीं कर पाई, तो इसका थोड़ा सा बुरा भी लग रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, मैं जो वीडियोस अभी बनाने वाली थी वो मैं Diwali के बाद बनाऊंगी और आपके साथ ज़रूर शेयर भी करूँगी। डेली इतनी क्लीनिंग करते हैं उसके बावजूद भी पता नहीं इतना गंदा कहाँ से हो जाता है। इस बार तो क्लीनिंग में इतनी ज़्यादा मैं थक गई और इतना ज़्यादा टाइम मुझे लग गया कि आ, मैं सोच रही हूँ कि अगली बार से एक डेढ़ महीना पहले ही क्लीनिंग स्टार्ट कर देंगे तो थोड़ी-थोड़ी करके क्लीनिंग करेंगे तो इतनी ज़्यादा थकान नहीं होगी। तो आप लोग भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपकी क्लीनिंग कितने दिनों में हुई और कब ख़त्म हो गई थी, आपने कब शुरू की थी। तो इस तरह से आप भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो मेरा इस तरह के बाहर की क्लीनिंग का काम ख़त्म हो गया। उसके बाद मैं आ गई अंदर रूम में, जो पीछे वाला बेडरूम है, नीचे की फ्लोर पे ही हूँ मैं अभी। नीचे की ऊपर का तो मैंने पोछा वगैरह सब मॉर्निंग में ही कर लिया था, लेकिन नीचे का बाकी रह गया था। तो ये जो सारे कपड़े हैं ये मम्मी ने कल वॉश किए थे और फिर बेड पे लगा लगाए नहीं थे, तो मैं इनको सेट कर रही हूँ। तो ये जो सबसे पहले इसके ऊपर जो प्रोटेक्टर है ये मैंने इस पर लगा दिया और उसके बाद मैंने बेडशीट इस पर बिछा दी। तो ये बहुत ज़्यादा मतलब गंदे नहीं होते क्योंकि इसको इस बेड को कोई यूज़ नहीं करता है। कभी कभार दिन में भले सो जाते हैं, अदरवाइज़ ये खाली ही रहता है, तो ये ज़्यादा गंदा नहीं होता है। तो दो तीन महीने में एक बार इसकी बेडशीट धुलती है, हाँ, क्योंकि गंदी ही नहीं होती है। डेली जो यूज़ करते हैं उसकी तो दस से बारह दिन में एक बार वॉश करनी ही पड़ती है, लेकिन ये यूज़ नहीं होता है। तो उसमें मैंने वो सब अरेंज करने के बाद फिर मैं आ गई, उसमें पोछा लगा लिया और उसके बाद मैं आ गई हमारे ड्राइंग रूम में। तो यहाँ पे मैं पोछा लगा लूँगी और पूरे ही घर में मेरा पोछा लगभग हो गया था, सिर्फ हॉल में और किचन में बाकी था। तो ये आ, मैंने खाना खाने के बाद में किया। और पीछे देखो मेरे हस्बैंड और न्यू दोनों खेल रहे हैं और इसका बिखेरा तो देखो मैं एक तरफ सफाई करती रहती हूँ और पीछे से इसका चालू ही रहता है। जब जिसके घर में छोटे बच्चे होते हैं उसके घर में तो ऐसा ही होता रहता है। तो
तो नीचे का सारा काम, खाना वगैरह सब निपट के उसके बाद मैं ऊपर आ गई। बाकी के सारे कपड़े तो मैंने मॉर्निंग में नहाने से पहले ही वॉश कर लिए थे, लेकिन दो तीन टॉवेल्स मैंने भिगो के रखे हुए थे सर्फ के पानी में, तो वो मैंने बाद में अभी वॉश किए और उसके बाद मैं क्लीन कर रही हूँ अपना बाथरूम। और काफ़ी सारा सारे कपड़े भी हो गए थे, तो ये सब फिर मैं नीचे सुखाने गई गार्डन में। और उसके बाद मैंने और न्यू ने दोनों ने रेस्ट किया। दो घंटे में आराम से मतलब सोई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा थकान हो गई थी। और इसी के साथ मेरी पूरी क्लीनिंग का काम मेरा ख़त्म हो गया। और उसके बाद फिर दिन में सो के उठी, उसके बाद चार बजे के करीब नीचे गई और फिर मम्मी भुट्टे वगैरह कुछ लाए थे तो भुट्टे सेक के भी खाए। और उसके बाद हमने बनाई भुट्टे की पकौड़ी और साथ में बनाई पूरी। तो इस तरह से अभी आजकल रोज़ कुछ ना कुछ नई डिशेस बन रही है। परसों बने थे छोले कुलचे और कल हमने बनाई ये भुट्टे की पकौड़ी और पूड़ी। और जब आज मतलब जब मैं ये वीडियो एडिट कर रही हूँ तब आज हमने बनाए थे हांडवा और कढ़ी वगैरह, ये सब हमने बनाया था। तो आजकल फेस्टिवल टाइम है, काफ़ी बिजी भी हैं, स्वीट डिशेस हम नहीं बना रहे हैं, लेकिन इस तरह की डेली कुछ ना कुछ नई नई डिशेस बना के हम खा रहे हैं। तो देखिए ये मेरी भुट्टे की पकौड़ी भी बन के रेडी है और साथ में चाट मसाला डाल के मैंने इसे सर्व किया। और उसके बाद मैं आ गई ऊपर और इतनी सारी सफाई करने के बाद
अपनी स्किन वगैरह में, बालों में, सब में बहुत सारी डस्ट वगैरह भी लग जाती है। तो अब घर की सफाई के बाद आता है खुद की अच्छे से क्लीनिंग करने का नंबर। तो उसके लिए मैं आपको कुछ होम रेमेडीज़ में आपको बता रही हूँ। किसी भी तरह के कोई केमिकल प्रोडक्ट्स में यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं, बिल्कुल घर की चीज़ें जो अपने घर में इजीली मिल जाती है उनका यूज़ कर रही हूँ। तो मैं सबसे पहले वॉश कर रही हूँ अपना मुँह। मक्की का जो आटा होता है, मक्के का, उससे ये स्क्रब का काम करता है। अगर आपके घर में मक्के का आटा नहीं है तो आप जो गेहूं का दरदरा आटा होता है उसका यूज़ भी आप कर सकते हैं। परफेक्टली ये स्क्रब का काम करेगा। आपके मुंह पे जो भी छोटे-छोटे दाने हैं, डेड स्किन वगैरह है, वो सब इसकी, इससे निकल जाती है। और इस तरह से उसमें पानी मिला के हमें मुंह पे अच्छे से रब करना है। पाँच मिनट इसकी मसाज करनी है। मैं जितनी भी आपको चीज़ें बताऊंगी उन सब की पाँच-पाँच मिनट की मसाज हमको करनी है। और उसके बाद मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया। देखिए एक ही मसाज में कितना फेस मेरा क्लीन हो गया। और उसके बाद मैंने लिया है बेसन, उसमें डाला है हल्दी पाउडर और मिलाया मैंने दूध, और उन सबको अच्छे से मिला के और अपने फेस पे अच्छे से लगा के और फिर अगेन मैं अपने फेस पे अच्छे से मसाज करूँगी। इसको आप चाहें तो हफ्ते में दो बार इसी तरह से फेस पैक के रूप में भी आप लगा सकते हैं। इससे भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमको मिलता है। तो देखिए इसकी भी मैं सेम उसी तरीके से मसाज कर रही हूँ। टोटली ये घर में हमारी मतलब जो डेली यूज़ में आती है वही सारी चीज़ें मैं यूज़ करके कर रही हूँ और ये हमारे स्किन के लिए काफ़ी हेल्दी भी रहती है। तो ब्यूटी पार्लर में जाके और बहुत महंगे महंगे केमिकल वाले फेशियल करवाने के बजाय एक बार ये फेशियल आप घर पे ज़रूर ट्राई करें और आपको क्या रिज़ल्ट मिलता है एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ फ्रेश एलोवेरा। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा नहीं है तो आप इसकी जगह एलोवेरा जेल जो पतंजलि का आता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद में इस एलोवेरा जो है उसके ऊपर से मैंने जो भी इसके छिलके होते हैं वो मैंने हटा दिए थे और उसके बाद अच्छे से स्किन पे पाँच मिनट की मसाज करी और फेस को अच्छे से वॉश कर लिया। और उसके बाद मैंने एक चम्मच ली है मुल्तानी मिट्टी और उसमें मैंने जो रोज़ वाटर होता है वो मिला के अच्छे से पेस्ट बनाया और अपने फेस पे पूरे पे अच्छे से फैला दिया। और इसको मैं लगा रही हूँ फेस पैक की तरह और जब तक ये सूख जाएगा उसके बाद मैं इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी। और उसके बाद स्किन जो ग्लो कर रही थी, मतलब ऐसा ही लग रहा था कि कोई बहुत ज़्यादा महंगा फेशियल करवा दिया हो। तो इन सारी चीज़ों से ही मैंने अपना फेस अच्छे से क्लीन कर दिया और ना किसी ब्लीच की ज़रूरत है, ना किसी महंगे फेशियल किट की और ना ही किसी सैलून में जाके फेशियल करवाने की। तो इस Diwali पे आप यही फेशियल करना और आपको मेरी ये होम रेमेडी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको पसंद आया हो मेरा ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय बाय एंड।